मसीहियों के लिए बाइबल का सम्मान, इसका क्या अर्थ है? हमारे देश की जो संस्कृति है, कल्चर, उसमें किताबों को बहुत मान दिया जाता है, बहुत इज्जत दी जाती है, क्योंकि माना जाता है कि उनमें विद्या है। तो क्या होता है कि कभी कोई किताब पर अगर गलती से पैर लग जाए तो आमतौर पर लोग उसको छूकर ऐसे माथे से लगाते हैं या किताब को माथे से लगाते हैं। तो जब बात आती है धार्मिक ग्रंथों की, शास्त्रों की या धार्मिक पुस्तकों की, तो ज़्यादा इज्जत दी जाती है उनको। तो हम सब उसी संस्कृति में बड़े हुए हैं, इसलिए क्या होता है कि जब भी मसीह में आते हैं तो कहीं ना कहीं हम अपनी पुरानी भावनाओं को छोड़ नहीं पाते। तो इसलिए देखा गया है कि बहुत से क्रिश्चियंस बाइबल के साथ भी ऐसा ही करते हैं कि अगर गलती से बाइबल पर पैर लग जाए तो या तो बाइबल को उठाकर ऐसे माथे से लगा लेंगे या फिर उसको छूकर ऐसे कर लेंगे। या फिर ऐसा होता है कि कभी गलती से बाइबल आपके बिस्तर पर, बेड पर पड़ा हो और गलती से आप उस पर बैठ जाएं तो भी ऐसे ही करते हैं कि भाई अपमान ना हो जाए बाइबल का। तो क्या ये सही है? एक बार क्या हुआ था कि मेरे एक रोमन कैथोलिक रिश्तेदार, उन्होंने नया घर बनाया था। तो हाउस वार्मिंग होता है जब पहली बार सारे संबंधियों को, रिश्तेदारों को, दोस्तों को बुलाया जाता है। तो उस फंक्शन में जो उनके चर्च का जो पादरी, जिसको फादर बोला जाता है, उनको भी इनवाइट किया जाता है। तो वो क्या करते हैं आके, वो जितनी भी मूर्तियां हैं यीशु की, मरियम की या दूसरे संतों की, जो सेंट्स जिनको बोलते हैं, उन सब की मूर्तियों को घर में स्थापित करता है। तो एक फंक्शन होता है वो, जिसमें वो कुछ प्रार्थना करता है। तो मैं भी गया था, मैं सब ये सब देख रहा था वहाँ पर। तो वो लोग तो जानते नहीं थे कि मेरा विश्वास क्या है, आ, बहुत दूर के रिश्तेदार थे। तो हुआ ये कि वो फादर ये सब करने के बाद बाइबल ऐसे लेके सबके पास लेके जा रहा था। तो सब लोग उसको छू के ऐसे कर रहे थे, मान दे रहे थे। तो मेरे पास भी लाया, तो मैंने मुस्कुरा दिया, लेकिन कुछ किया नहीं। तो वो फादर समझ गया कि भाई ये शायद कोई नास्तिक है, इसलिए नहीं छू रहा ये। तो बाद में जब फंक्शन ख़त्म हो गया, वो प्रार्थना ख़त्म हो गई, तो मुझसे पूछा उस फादर ने कि भाई आपने क्यों नहीं इसको छुआ, मान क्यों नहीं दिया? बाइबल का तो मान करना चाहिए। मैंने कहा बिल्कुल सही बात है, बाइबल का सम्मान करना चाहिए, लेकिन सही रीति से। जो आप कर रहे हैं वो सही रीति नहीं है। फिर मैंने उनको बाइबल के वचन बताए। मैंने कहा यूहन्ना एक एक में क्या लिखा है? आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर हुआ। उसके बाद लिखा है यूहन्ना एक चौदह में, और वचन देहधारी हुआ और अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में डेरा किया। वही वचन यीशु मसीह बनकर आया मनुष्य का शरीर लेकर। तो ये वचन क्या है?
तो इसके लिए जो यूनानी शब्द यूहन्ना ने इस्तेमाल किया है वो है logos L O G O S जिसका अर्थ है डिवाइन रीजन मतलब ईश्वरीय विवेक, ईश्वरीय बुद्धि, ईश्वरीय विचार शक्ति द माइंड ऑफ़ गॉड ईश्वरीय न्यायशीलता डिवाइन जस्टिस इमिनेंट नेचर सर्व ज्ञान क्रिएटिव पावर सृष्टि की क्षमता। ऐसे कई और शब्द भी हैं जो लोगोस शब्द के अंदर आते हैं। और इसीलिए यूहन्ना ने लोगोस शब्द का इस्तेमाल किया परमेश्वर का व्याख्यान करने के लिए, क्योंकि कोई और शब्द नहीं था जो परमेश्वर के अस्तित्व को सही रीति से प्रस्तुत कर सकता था। सिर्फ़ यही एक शब्द था, वो भी यूनानी में। तो मैंने उनको बताया कि ये वचन जिसको हम बोलते हैं, जो जो बाइबल में है, वो वचन कौन था? वो परमेश्वर था, जो कुछ मैंने अभी बताया उसकी परिभाषा, और वही वचन यीशु मसीह बना। तो जब हम सम्मान की बात करते हैं तो हम इस किताब के पन्नों की बात नहीं कर रहे हैं, ना इसके ऊपर के कवर की बात कर रहे हैं। हम उस वचन की बात कर रहे हैं जो परमेश्वर है, और वही वचन इसमें यीशु के वो वचन इसमें लिखे हुए हैं। तो सम्मान और मान किसका होना चाहिए? उस वचन का, इन पन्नों का नहीं। मैं आपको समझाता हूँ। यीशु ने क्या कहा? यूहन्ना छह तिरसठ में, आत्मा तो जीवनदायक है, शरीर से कुछ लाभ नहीं। जो बातें मैंने तुमसे कही हैं, यीशु ने जब ये बोला, जो बातें मैंने तुमसे कही हैं तो ध्यान रखिए कि जैसे मैं अपने कई संदेशों में सिखा चुका हूँ कि यीशु पुराने नियम में भी था। पुराने नियम में भी जो परमेश्वर के जितने भी वचन है, वो यीशु के वचन है, और नए नियम में भी जो यीशु ने बोला, जो उसके शिष्यों ने लिखा, वो भी परमेश्वर के वचन है। <clears throat> तो वे आत्मा है और जीवन भी हैं। तो यीशु के वचन जीवन है, ना कि वो पन्ने जिनमें वे वचन लिखे गए। इसको ध्यान रखिए आप। पहले क्या होता था? पहले जानवरों की खाल में या भेड़ की खाल में आमतौर पर ये वचन लिखे जाते थे। भविष्यद्वक्ता जिनको परमेश्वर बताता था तो वो उन खालों पर लिखे जाते थे। उस समय पेपर यानी कागज़ नहीं था तो उनमें लिखे जाते थे। फिर आगे जाके जब पेपायरस बोल के एक प्रकार का कागज़ बनाया जाने लगा, जो पेड़ों की खाल से बनता था, उसमें लिखे जाने लगे। आज हमारे पास पेज है, यानी पन्ने हैं जिनमें लिखे जाते हैं। तो आज तो हमारे पास ये बाइबल है प्रिंटेड पन्नों के ऊपर, लेकिन पहले तो नहीं थी। सबसे पहली जो बाइबल है, वो करीब 1455 में जोहैन गटनबर्ग नाम के एक आदमी ने छापी थी। उसने प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किया था। सबसे पहली बार उसने मूवेबल अल्फ़ाबेट्स यानी कि जो शब्द होते हैं, अक्षर होते हैं, उनको अलग अलग रीति से लगाकर छापा जा सकता है। ऐसा उसने सबसे पहले जब किया था तो उसने जो सबसे पहली जो बाइबल छापी थी, वो लैटिन भाषा में थी और वो जर्मनी में छापी गई थी।
तो उससे पहले ये छपी हुई बाइबल हमारे पास नहीं थी, लेकिन वचन तो था किसी ना किसी रूप में। तो वचन अपने जगह पर है, लेकिन वो लिखा जाता था अलग अलग माध्यम पर। पहले जानवरों के खाल में, फिर पेपायरस में, फिर अब पन्नों में आ गया है। उसके बाद आज की आधुनिक टेक्नोलॉजी की वजह से वो मोबाइल फ़ोन में, कंप्यूटर्स में, इनमें आ गया वो। तो वचन अपने जगह पे है और ये माध्यम अपनी जगह पे हम माध्यम का सम्मान नहीं करते हैं या उस प्लेटफॉर्म का सम्मान नहीं करते हैं जिन पर वचन लिखा जाता है। हम वचन का सम्मान करते हैं। तो ऐसे छूने से मैं क्या साबित कर रहा हूँ? मैंने उनको बताया उस फादर को कि इनमें से जितने भी लोगों ने ऐसे छुआ, उनमें से कितने तो ऐसे हैं जो वचन को पढ़ते हैं, पहली बात। उसका अध्ययन करते हैं, फिर उसके आधार पर चलते हैं। अगर कोई इनमें से वैसा करता है तो वो सही मायने में सम्मान कहलाता है। जैसे कि अगर कोई कहता है कि मैं अपने पिता की इज़्ज़त करता हूँ तो वो उसका मतलब क्या है कि वो अपने पिता की आज्ञाएँ मानता है? ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि वो अपने पिता की कोई आज्ञा नहीं मानता, ना सहमत होता किसी बात से, फिर भी मन में कह रहा है कि मैं बड़ी इज़्ज़त करता हूँ। तो वो सच नहीं होता। तो ये मैंने उनको बताया, वो सही रीति में सम्मान होगा। तो वो जो पादरी थे, जो फादर थे, उनको समझ आ गया कि भाई ये व्यक्ति तो बाइबल का गहरा अध्ययन करता है। तो कुछ दोस्ती हो गई हमारी, फिर वो बोले कि चलो तुम मेरे साथ ही खाना खाओ। तो <laughs> हम दोनों ने इकट्ठे खाना खाया। तो कहने का मतलब ये है कि जब आप सम्मान कर रहे हैं तो आपको यह ध्यान होना चाहिए कि आप उस वचन का सम्मान कर रहे हैं जो परमेश्वर है, जो आदि से था और जो जिसने देह धारण किया, उसका सम्मान कर रहे हैं आप। किसी माध्यम का नहीं, किसी पेपर का नहीं। जैसे कि क्या होता है, आपके घर में अगर कोई किताब पढ़ी है, किसी वजह से वो पुरानी हो जाती है या फट जाती है, उसका उपयोग खत्म हो जाता है, तो आप क्या करते हैं, उसको रद्दी में दे देते हैं, जो भी रद्दी लेने वाला आता है। लेकिन जब बाइबल की बात आएगी तो आप बोलेंगे नहीं नहीं नहीं, इसको रद्दी में नहीं बेच सकते, इसका सम्मान करना चाहिए। तो क्या हो रहा है कि आपकी वही पुरानी भावनाएँ मसीही बनने के बाद भी चल रही हैं। आपको मैं ये नहीं कह रहा कि आप किसी तरीके से बाइबल का तिरस्कार करें, नहीं, हमें तिरस्कार नहीं करना है किसी का भी, ना किताब का, ना मनुष्य का, ना जानवर का, किसी का नहीं। लेकिन उसका ऐसा सम्मान भी नहीं करना है कि उसको हम कुछ समझें, जितना उसको समझा जाना चाहिए उससे ऊपर ना समझे। तो बाइबल के ये पन्ने और ये किताब परमेश्वर नहीं है, इसके अंदर जो जीवित वचन है यीशु के, वो किसी भी माध्यम में हो सकते हैं। पहले अगर मैं किसी को ये जुबानी सुना रहा हूँ और वो ब्लाइंड है, यानी वो आँखों से देख नहीं सकता है, तो उसके लिए वो वचन मायने रखते हैं, उसका वो सम्मान करेगा, उसका वो अनुसरण करेगा, उसको इन पन्नों की जरूरत नहीं है या किसी और माध्यम की जरूरत नहीं है। तो इसको आप ध्यान में रखिए। तो कल को कोई मुझसे पूछे कि भाई क्या अगर बाइबल बहुत पुरानी हो जाए, उसके पन्ने फट जाएं, वो खराब हो जाए, किसी काम की ना रहे, तो क्या हम उसे रद्दी में बेच सकते हैं? बिल्कुल बेच सकते हैं, क्योंकि वो भी एक किताब है जैसे अन्य किताब है। इस बात को स्पष्ट कीजिए कि हमारा जो विश्वास है वो जीवित परमेश्वर पर है। तो जब आप इसको मान लेते हैं कुछ, उसी नज़र से, तो फिर आप मूर्ति पूजा में चले जाते हैं। ये नहीं है हमारा परमेश्वर। इसके अंदर जो वचन है, जिनसे जीवन बदलता है, जिसमें जीवन है, वो परमेश्वर है, वही देह धारण करके आया था। हाँ, ये जरूर हो सकता है कि आपके कुछ सेंटिमेंटल रीजंस हो, यानी कि कुछ ऐसी भावनाएँ जुड़ी हों बाइबल से। उदाहरण के लिए समझ लो वो बाइबल आपकी पहली बाइबल हो जो आपको किसी ने गिफ्ट करी हो, उसने नाम लिखा हुआ है कि gifted to so and so person with love, अपना नाम लिखा है, तो उसकी वजह से आप रखना चाहते हैं तो कोई बात नहीं। जैसे हम कोई ग्रीटिंग कार्ड या कोई फ़ोटो या कोई और गिफ्ट, जैसे मेरी वाइफ ने मुझे जो गिफ्ट दिए मैं उनको इसलिए रख लेता हूँ कि इसमें कुछ भावनाएँ जुड़ी हैं, वो मूर्ति पूजा नहीं है, स्पष्ट कर रहा हूँ इस बात को। लेकिन अगर आप इस बाइबल को कुछ ऐसा ऊँचा दर्जा दे रहे हैं तो वो मूर्ति पूजा में चला जाता है, जो अन्य धर्म के लोग भी करते हैं। आपको नहीं करना है वो, आपके लिए उसके अंदर के वचन मायने रखते हैं। तो अगर आप इस वजह से उसको रद्दी में नहीं बेच रहे हैं कि भाई नहीं नहीं बाइबल तो परमेश्वर की किताब है तो इसको संभाल के रखना चाहिए, तो फिर आप कहीं ना कहीं वापस मूर्ति पूजा में चले जाते हैं। इस बात में बहुत थोड़ा सा अंतर है। अपने पिछले दो संदेशों में मैं यही समझा रहा था कि अपने विश्वास को जांचिए। ये सब बातें जो हैं अन्य धर्मों में होती हैं, उससे मत जुड़िए आप। अपने विश्वास को बिल्कुल साफ स्पष्ट क्लियर रखिए। तो आज कोई बोलता है कि भाई नहीं नहीं बाइबल फ़ोन पर नहीं पढ़ी जानी चाहिए, वो गलत है, जो किताब है उसमें पढ़ी जानी चाहिए। तो मेरा सवाल ये है कि पुराने नियम में तो किताब भी नहीं थी, वो तो जानवरों के खाल पे लिखा जाता था, बाकी लोग तो सुनते थे, सबके पास तो होते भी नहीं थी वो। तो आराधनालय में जब वो पढ़ा जाता था तो लोग सुनते थे, जैसे यीशु ने जब पढ़ा तो लोगों ने सुना जब आराधनालय में। तो कहने का मतलब क्या है कि ये तो माध्यम है जो बदलते जा रहे हैं। आप फ़ोन पर भी पढ़ सकते हैं। आ, मैं फ़ोन पर पढ़ना पढ़ता हूँ जब भी मुझे, जब मेरे पास बाइबल नहीं होती, लेकिन बाइबल से मुझे ये एडवांटेज होता है, ये सहूलियत होती है कि मैं उस पर नोट्स लिख लेता हूँ, मार्किंग कर लेता हूँ, जो मैं फ़ोन पर नहीं कर पाता। आजकल तो शायद सॉफ्टवेयर आ गए हैं जहाँ आप कर सकते हैं, तो उसमें कोई बुराई नहीं है, फ़ोन पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि ठीक है, समझ में आ गई मूर्ति पूजा क्या है, लेकिन अगर हम बाइबल के आयतों को दीवार पर लगाते हैं तो क्या वो भी मूर्ति पूजा होगी? जैसे आपने समझाया कि यीशु की फ़ोटो और ये सब नहीं लगाना चाहिए, तो मैं कहूँगा कि बाइबल के वचन आप किस उद्देश्य से लगा रहे हैं? अगर तो इस उद्देश्य से लगा रहे हैं कि लोग जो आपके घर में आते हैं उन वचनों को पढ़ें, तब तो बहुत अच्छी बात है, आप बिल्कुल लगाइए, बड़े बड़े करके लगाइए आप। लेकिन अगर आप उसको किसी दर्जे में रखते हैं कि नहीं ये कहीं ना कहीं से ये सम्मान की चीज़ है, फिर वो मूर्ति पूजा में बदल जाता है। बस ये अंतर होता है। तो मैं भी चाहता हूँ अपने घर में बड़े बड़े आयतों लिख के रखूँ, ताकि जो भी गेस्ट आए वो कम से कम इसी बहाने कुछ बातें परमेश्वर की सीख सके। लेकिन मैं उन आयतों का या जो मैं फोटो लगाऊँगा उसको कुछ सम्मान दे के उसको छू के या उसके सामने आराधना नहीं करूँगा मैं, वो फिर मूर्ति पूजा में चला जाता है। ये, जैसे कि मैं बोलूँ कि मैं इसे छू के चला गया तो मुझे लगा कि मैंने सम्मान दे दिया, ये सब गलत है। तो इसका मतलब है कि हमें यीशु का सुसमाचार समझ नहीं आया।
एक बार क्या हुआ था कि हम ऐसे प्रचार कर रहे थे, सड़क पर पर्चे बांट रहे थे बॉम्बे में। तो वहाँ पर क्या होता है, कुछ लोग पर्चा लेते हैं, दूर जाते हैं, उसको ऐसे तरोड़ मरोड़ के फेंक देते हैं। तो एक मुस्लिम भाई थे, वो पर्चा उठा के हमारे पास लाया और हमें बोला कि ये आपका पर्चा सड़क पर पड़ा है, आपको ध्यान नहीं है, आप तो बिल्कुल इज्जत ही नहीं करते हैं इस वचन की जिसको आप बांट रहे हैं, तो फिर क्या फ़ायदा। अब समस्या ये है कि उनके धर्म में ये सिखाया जाता है कि भाई इसका मान रखो, इज्जत रखो, लेकिन क्रिश्चियनिटी यानी मसीहत तो आत्मा से परमेश्वर से जुड़ने की बात करता है। एक मनुष्य के अंदर जो आत्मा होती है और जब वो मसीही बन जाता है तो उसको पवित्र आत्मा मिल जाता है, तो वो पवित्र आत्मा मनुष्य की आत्मा का मार्गदर्शन करता है और उसके संबंध को बढ़ाता रहता है। तो मनुष्य को आत्मा क्यों दिया था परमेश्वर ने? पेड़ पौधों और जानवरों को क्यों नहीं दिया? उस आत्मा के माध्यम से अपनी इच्छा से वो चाहे तो परमेश्वर को बुला सकता है, परमेश्वर की बातों को समझ सकता है। तो इसलिए वो आत्मा दिया था। तो हमारा माध्यम वो आत्मा है। और जब हम बुला लेते हैं अप, जी, अपने जीवन में परमेश्वर को, तो परमेश्वर हमें पवित्र आत्मा भी दे देता है। क्यों? ताकि वो हमारे मनुष्य की आत्मा का मार्गदर्शन करता रहे, पवित्र आत्मा। तो हमारी आत्मा संसार से जुड़ने के बजाय पवित्र आत्मा की तरफ हो लेती है और हमारी आत्मा धीरे धीरे पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलकर परमेश्वर से संबंध बढ़ाना सीख लेती है। तो वो आत्मा से बोलता है कि आत्मा और सच्चाई में परमेश्वर की आराधना करो, उसके भजन गाओ। तो ये फर्क होता है जब हम बाइबल को गलत समझ लेते हैं। बाइबल के पन्ने अपने आप में कुछ नहीं है, उनमें वो जीवनदायी वचन लिखे हैं और वो एक माध्यम बन गया जिसको मैं पढ़ के अपने मन में, अपने आत्मा में उसको उतार रहा हूँ और उसके आधार पर चल रहा हूँ। तो वो जीवनदायी वचन जो है वो परमेश्वर है। परमेश्वर की वो सोच, उसकी न्यायशीलता, उसके सृष्टि करने की क्षमता, ये सब बातें उस वचन में है। कुछ लोग ये भी पूछते हैं कि क्या करें, हम सरकारी नौकरी करते हैं और वहाँ पर नौकरी स्थल में जो है या प्राइवेट नौकरी भी हो, वहाँ पर सुबह सुबह पूजा होती है अन्य धर्मों की, तो हमको शामिल होना पड़ता है, तो हम क्या करें? तो मेरा पहला सवाल तो ये है कि क्या आपने कभी भी अपने दफ्तर वालों को, अपने बॉस को प्रेम से ये समझाया कि आपका विश्वास क्या है, मसीहत क्या सिखाती है, मसीहत क्या है? क्या आपने कभी ये बोला, उनको बताया? अगर आप उन्हें प्रेम से, विनम्रता से बताएंगे कि देखिए मेरा जो विश्वास है मुझे इसकी अनुमति नहीं देता है, मैं आपके किसी विश्वास को तुच्छ नहीं मानता हूँ, ना उसको मैं किसी तरीके से अपमान करना चाहता हूँ, लेकिन मेरा जो विश्वास है वो मुझे इस बात की अनुमति नहीं देता है जो बाइबल से हम सीखते हैं, क्योंकि हम लोग जीवित परमेश्वर पर विश्वास करते हैं। अगर आप चाहें तो मैं अपने विश्वास के बारे में आपको बता सकता हूँ, लेकिन मैं इसमें शामिल नहीं हो सकता। ये आपने हिम्मत के साथ, दृढ़ता के साथ कभी बोला है? नहीं बोला तो बोल के देखिए। आप इस बात से मत डरिए कि क्या होगा। आमतौर पर वो लोग समझ जाते हैं, मैंने देखा है, पर क्योंकि डर की वजह से आप बताते ही नहीं है तो आप अपने आप को ही मजबूर कर लेते हैं उसमें शामिल होने में, उन रीति रिवाजों में जिसके लिए बाइबल मना करती है।
तो दूसरी बात यह है कि हमारा संविधान हमें अपने धर्म, अपने विश्वास को चुनने की स्वतंत्रता देता है, जिसका मतलब यह है कि अगर आप किसी और के धार्मिक रीति रिवाजों में शामिल नहीं होते हैं, चाहे वो प्राइवेट ऑफिस हो, चाहे वो सरकारी ऑफिस हो, तो कोई आप पर यह इल्ज़ाम नहीं लगा सकता कि आप एंटी नेशनल हैं या देश के विरोध में चल रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। देश और धर्म अपनी जगह पे हैं, दोनों अलग अलग हैं। धर्म को देश से या देशभक्ति से मत जोड़िए। एक मसीही को सच्चा देशभक्त होना चाहिए, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि उसको दूसरे धर्मों के रीति रिवाज में शामिल होना है। तो मैंने एक संदेश भी दिया था कि एक सच्चा मसीही सच्चा देशभक्त भी होता है, लेकिन वो अपने विश्वास से नहीं हटता, उसमें समझौता नहीं करता है। आ, मेरा जो बड़ा बेटा है वो एक क्रिश्चियन स्कूल में पढ़ता है, बहुत अच्छा स्कूल है वो। तो जाहिर है वहाँ पर पहले ही बता दिया जाता है कि जो भी एडमिशन लेगा, भाई हमारे यहाँ सुबह सुबह क्रिश्चियन बाइबल में से सिखाया जाएगा और एक प्रार्थना की जाएगी, लेकिन किसी को मजबूर नहीं किया जाता वहाँ पर, किसी भी बच्चे को कि आपको भी ये प्रार्थना बोलनी ही है, नहीं। तो बहुत से बच्चे जो हैं वो नहीं बोलते हैं वो प्रार्थना। ठीक उसी तरीके से जैसे अगर कोई हिंदू स्कूल होगा तो जाहिर है वो अपने हिंदू शास्त्र सिखाएंगे और हो सकता है कि वो आ, किसी हिंदू धर्म से संबंधित कोई प्रार्थना या पूजा करें, लेकिन उसमें आपका शामिल होना ज़रूरी नहीं है, ऐसा नियम होना चाहिए। इसके लिए आप बात कर सकते हो उनसे कि आ, हमें स्वतंत्रता है संविधान में, हम स्वीकार करते हैं कि आप करिए इस पूजा का, हम उसका विरोध नहीं कर रहे हैं, लेकिन हमारे बच्चे को या हमें इसको करने के लिए कृपया बाध्य ना करें क्योंकि हमारा विश्वास अलग है। ऐसे आपके बच्चों को भी आपको ट्रेन करना पड़ेगा। सो, अगर वो आपके विश्वास की इज्जत नहीं भी करते हैं, नहीं भी समझते हैं, और वो कहते हैं कि नहीं हमें कुछ नहीं पता, तुम्हें तो करना ही है, तो भी बाइबल सिखाती है कि आपको यीशु मसीह के लिए खड़ा होना है और इनकार करना है। उसके बाद जो परिणाम होंगे उसमें आपको यीशु मसीह मदद करेगा। तो उसके लिए तो आपको खड़ा ही होना ही है, विश्वास से कभी समझौता करना ही नहीं है, चाहे वो ऑफिस हो चाहे वो घर हो, कहीं पर भी। और ये बात मैं कई संदेशों में स्पष्ट कर चुका हूँ, जब तक मसीही अपने विश्वास से समझौता करते रहते हैं, ना तो उनमें दृढ़ विश्वास आता है, ना हमारे देश में मसीहत आती है, क्योंकि किसी को समझ ही नहीं आता कि मसीहत क्या है। मसीहत दूसरे धर्मों के साथ घुल मिल जाती है और वो लुप्त हो जाती है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बार बार कहता रहता हूँ कि यीशु के लिए खड़ा होना सीखिए, विनम्रता और प्रेम से। किसी से हमारा झगड़ा नहीं है, किसी से लड़ाई नहीं है, लेकिन हम अपना विश्वास किसी को बताएं। जैसे दूसरा आदमी कहता है आप अपना विश्वास बताइए, हम उनसे कहते हैं हम भी अपना विश्वास बताएं, आप मेरे विश्वास के जैसे मान रखिए, मैं आपके विश्वास का मान रखूंगा। इस तरह की एक अंडरस्टैंडिंग, एक समझ होनी चाहिए हमारे समाज में। उदाहरण के लिए जैसे मेरे एक जानकार हैं, वो एक पास्टर के भाई हैं, वो एक बहुत बड़े स्कूल में प्रिंसिपल हैं आज भी, और पहले दूसरे स्कूल में थे। तो उन्होंने स्पष्ट रूप से बता रखा था कि भाई मैं प्रिंसिपल हूँ, लेकिन यहाँ पर जो स्कूल है वो हिंदू स्कूल है, तो मैं तो क्रिश्चियन हूँ, मेरा विश्वास अलग है, तो आपके किसी भी कार्यक्रम में जहाँ आप कोई भी मूर्ति पूजा करते हैं या कोई पूजा करते हैं, मैं उसमें शामिल नहीं हो सकता, लेकिन आप लोग कीजिए, मुझे कोई एतराज़ नहीं है उसके लिए। लेकिन हुआ ये कि वहाँ दूसरे जो टीचर्स थे जो बहुत से गलत काम भी करते थे स्कूल में, तो ये जो प्रिंसिपल है ये खरा मनुष्य था और बाइबल के आधार पर चलता था, इसलिए उन टीचरों का विरोध भी करता था किसी किसी चीज़ में। तो वो टीचर जो हैं वो कहीं ना कहीं एक मन मन मुटाव लेके खड़े रहते थे, हमेशा फंसाने की कोशिश करते रहते थे। तो एक ऐसे बड़े से फंक्शन में जो सालाना होता है, उसमें एक बहुत बड़ी मूर्ति को पूजना था और उसमें माला वाला चढ़ानी थी। तो प्रिंसिपल ने, ये जो मेरे जानकार भाई हैं, इन्होंने मना कर दिया कि देखिए मैं तो करूँगा नहीं, आप इनसे करवा लीजिए। उन्होंने दूसरा नाम दे दिया, मैं पीछे खड़ा रहूँगा फंक्शन में, मैं इसमें शामिल नहीं हो सकता, इसलिए कृपया मुझे मत बुलाना। लेकिन वो जो टीचर जो करवा रही थी, उन्होंने जानबूझ के सबके सामने ये बोला कि अब मैं प्रिंसिपल साहब से विनती करती हूँ कि वो आएँ और इस इनकी हमारी देवी को माला चढ़ाएं। सोच के देखिए आप, फंसाने के लिए। उसके बावजूद भी उन्होंने नहीं किया, दूसरे से करवा दिया। ये होता है यीशु मसीह के लिए खड़ा होना। तो उनके खिलाफ केस हुआ कि भाई हमारी आ, हमारे धर्म का अपमान किया, ये सब किया। दूसरे भी बहुत से केस डाले गए उन पर नाजायज़ तौर पे, लेकिन यीशु ने उन्हें हर केस में विजय दिलाई और वो हिल नहीं सके। उस स्कूल में पाँच साल रहे और पिछले इतने सालों से जो स्कूल नीचे चल रहा था, पाँच सालों में बहुत ऊपर आ गया, जिसकी वजह से उस स्कूल के जो एडमिनिस्ट्रेटर्स थे उन्होंने बोला कि आप हमारे स्कूल को छोड़कर कभी मत जाइए। लेकिन उनके जो पास्टर भाई थे उनकी तबीयत खराब होने लगी थी, वो दिल्ली में थे, तो उनको दिल्ली आना पड़ा, लेकिन यहाँ पर आकर वो दूसरे स्कूल में चले गए। तो मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि ऐसे लोग हैं हमारे देश में, संसार में, जो यीशु के लिए खड़े होते हैं और उनको जीत मिलती है। आप लोग डरिए मत इस बात के लिए, आप किसी का विद्रोह नहीं कर रहे हैं, विरोध नहीं कर रहे हैं, आप सिर्फ अपने विश्वास के लिए खड़े हो रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं रोजरी। रोजरी क्या होती है? ये जो चित्र आप देख रहे हैं, इसमें ये जो माला है, इसमें बहुत सी मणियाँ हैं। आमतौर पर रोमन कैथलिक्स जो हैं वो इसका इस्तेमाल करते हैं। तो इसमें जो दस दस ऐसे प्रार्थनाएं होती हैं मरियम की, हेल मेरी यानी मरियम कृपापूर्ण, ऐसे करके प्रार्थनाएं हैं इसमें। तो क्या ये जायज़ है? नहीं, ये सब बाइबल में है ही नहीं, ये सब तो बहुत बाद में आए थे। और इनकी जो इनकी जो कहानी आप जैसे मैंने पिछले बार बताया वेरोनिका के बारे में, वैसे ही एक फादर को सपना आया था रोजरी के बारे में और उस दिन से रोजरी शुरू हो गई। तो ये अंधविश्वास, ये मूर्ति पूजा उस धर्म में देखी जाती है और अन्य कई जो क्रिश्चियन डिनोमिनेशन से संप्रदाय उनमें भी देखी जाती है। तो बहुत से ऐसे भी हैं जो प्रोटेस्टेंट चर्चेस हैं, उनमें भी मूर्ति पूजा देखी जाती है अलग अलग तरीके से। मैं ये नहीं कह रहा कि उन्होंने यीशु की मूर्ति लगा रखी होती है, लेकिन अलग अलग तरीके से कहीं ना कहीं से अंधविश्वास और मूर्ति पूजा उसमें आ जाती है। तो कुछ लोग उसको रोजरी को गले में डाल लेते हैं, कुछ लोग उसको कार में लटका देते हैं। जब पहले मैं विश्वासी नहीं था तो मेरी कार में भी मेरी मम्मी ने लटका दिया था कि भाई इससे सुरक्षा होगी तुम्हारी। उसके बाद भी एक्सीडेंट्स मेरे एक दो हुए थे बड़े बड़े।
तो कोई कहता है कि इसको लटकाने से बड़ी शांति मिलती है। भाई ये तो दूसरे धर्म के लोग भी करते हैं, धागे बांधते हैं, ताबीज़ बांधते हैं, ये सब चलता है, ऐसे माला लटकाते हैं, तो फ़र्क क्या हुआ? तो फिर आप सोच लीजिए कि भाई कौन सा परमेश्वर सच्चा है। उनके आधार पर परमेश्वर से संबंध नहीं जुड़ता, ये सब मूर्ति पूजा में ही गिना जाता है। रही बात क्रॉस की, तो इस पर भी बहुत सवाल उठाए जाते हैं कि क्या क्रॉस रखना चाहिए जिसमें यीशु की मूर्ति ना हो, सलीब गले में बांधना, घर में रखना, चर्च में लगाना। तो इसके विषय में मैंने पहले से संदेश बनाया हुआ है जिसमें मैंने सब कुछ स्पष्ट किया हुआ है, तो उसको आप ध्यान से देखिए, उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया है। तो मेरा ये संदेश देने का उद्देश्य इसलिए था कि पिछले दो संदेश जो मैंने दिए थे, विश्वास को मैं स्पष्ट करना चाहता हूं हर मसीही के लिए कि आपका विश्वास क्या है। आपका विश्वास उस वचन में है जो देहधारी हुआ, वो वचन जो परमेश्वर है, जो इस बाइबल में छपा हुआ है। यानी जब तक वो छपा नहीं था इसमें, तब तक ये केवल पन्ने थे। जब वो छप गया तो भी ये पन्ने हैं, क्योंकि वो जो वचन है वो इस, इस कागज की वजह से महत्वपूर्ण नहीं है। वचन अपने आप में जीवनदायक हैं, चाहे कोई बोल रहा हो, चाहे किसी वीडियो के माध्यम से जो आप ये संदेश देख रहे हैं इसमें मैं वचन बता रहा हूं, तो भी वो उतने ही इफेक्टिव हैं, उतने ही प्रभावशाली हैं जितने कागज में लिखा है। वचन पर ध्यान दीजिए, सुनने का माध्यम, देखने का माध्यम, पढ़ने का माध्यम, कोई भी माध्यम हो, वचन पर ध्यान दीजिए, वो परमेश्वर है। बाइबल जो पन्ने और जो उसके गत्ते का कवर है वो परमेश्वर नहीं है, ना उसको किसी सम्मान की जरूरत है। वो एक आम किताब की तरह आप ले सकते हैं। सिर्फ इतना है कि जब हम बाइबल के अध्ययन की बात करते हैं, उसकी विद्याओं की, उसकी शिक्षाओं की, तो वो सबसे सर्वश्रेष्ठ किताब है, लेकिन फिर भी किताब है। तो मैं सिर्फ इसको स्पष्ट कर देना चाहता था ताकि आगे से आप अपने विश्वास को चेक कर सकें, परख सकें कि आपका जो विश्वास है वो बिल्कुल निर्भीक है, उसमें कोई डर नहीं है, उसमें कोई अंधविश्वास नहीं है, वो एकदम स्पष्ट है, निर्मल स्वच्छ जल की तरह एकदम साफ है। आपको पता है कि आप आत्मा और सच्चाई से परमेश्वर से जुड़े हुए हैं। आमीन।